Dear students, welcome back. Back to back videos, आपको पता है क्यों? क्योंकि एग्जामिनेशन है करीब। 9 सितंबर को मुझे बताया गया है CUET PG की एग्जाम एक्सपेक्टेड है। वैसे अभी तक एडमिट कार्ड आए नहीं है, ये भी बताया गया है। मैं कोशिश कर रहा हूँ मेरे पास जो भी पेपर है जो इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, यूजफुल हो सकते हैं, उसको एनालाइज किया जाए आपको हेल्प करने के लिए कि डेली आप एटलीस्ट दो वीडियो जो है उसको देख लो। तो आज उसी क्रम में PUDUCHERRY UNIVERSITY की शुरुआत कर रहे हैं। जेएनयू हम लोगों ने खत्म कर दिया है। तीन पेपर थे 21, 20 एंड 19, आप लोगों ने देख लिया होगा, काफी कमेंट्स मिले हैं। आज हम लोग एनालाइज कर रहे हैं 2018 पेपर। आप पूछेंगे सर 19, 20, 21 क्यों? क्योंकि लगता है उन्होंने पेपर देना बंद कर दिया। उसके बाद ये पेपर पब्लिक डोमेन में थे, तो 16, 17, 18 तीन साल के हम लोग एनालाइज करेंगे। यदि आपके पास पेपर है 19, 20, 21 तो आप मेल कर सकते हैं। मेल आईडी आपको लास्ट स्लाइड में मिलेगा। सो let us begin. और ये वीडियो जैसा मैं बताता हूँ यूजफुल होगा CUET PG के लिए, DUET, UGC NET and किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें कि POLITICAL SCIENCE से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो let us begin. इससे पहले कि क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करें, प्लीज मुझे अलाउ करें, जैसा कि मैं आजकल हर वीडियो में अपने स्टूडेंट को इन्फॉर्म करता हूं कि जो सबसे बेहतर रिसोर्स अवेलेबल हो सकता है वो है CUET and DUET and other entrance test के लिए, वो है objective POL SCIENCE, जो किसी भी एग्जाम के लिए सेट दे रहे हो, असिस्टेंट प्रोफेसर दे रहे हो, यूजीसी नेट दे रहे हो, CUET दे रहे हो, 1500 one of the best question जो हो सकते हैं। ये 4 मंथ का जो test series POL SCIENCE HELP के मेंबरशिप ग्रुप में चली थी, उसमें जो क्वेश्चन मैंने फ्रेम किए हैं उसका एक कलेक्शन है। तो second best option, first best option तो होता कि आप उस ग्रुप को ज्वाइन करते, लेकिन नहीं, तो आप इसके थ्रू जो है एटलीस्ट उन क्वेश्चंस को आप देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ में। CUET PG Guide, इन सब का लिंक यहाँ दिया गया है अमेजन डॉट इन पे। ये बिल्कुल 100% CUET के सिलेबस से मैच है। और ऑल टाइम फेवरेट जो गाइड POL SCIENCE HELP की exam guide for entrance test, इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। उसको कॉपी पेस्ट करके आप गूगल के ब्राउजर में डालें, आपको खुल जाएगी। लेकिन यदि आप अमेजन डॉट इन पे जाएंगे और वहां केवल आप POL SCIENCE HELP लिखेंगे तब भी आपको चारों बुक जो है वो दिखेगी, उसको क्लिक करके आप खरीद सकते हैं। कई स्टूडेंट अभी भी कंफ्यूज करते हैं कि इसका प्रोसेस क्या होता है। इसका प्रोसेस है, पहले अमेजन डॉट इन पे जाइए, वहां पे आप या तो इस लिंक के थ्रू जाइए या आप POL SCIENCE HELP लिखिए, आपको चारों बुक आ जाएगी। इस तरह से बुक, इसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप उसको पे कीजिए, जो कि सबसे इजी है अमेजन पे। फिर आप किंडल ऐप पे जाइए, किंडल ऐप पे सेम यूजर आईडी पासवर्ड जिससे आपने अमेजन को लॉगिन किया है उससे आप लॉगिन कीजिए। यदि आप पहले से लॉग्ड इन है तो कोई इशू नहीं। और वहां लाइब्रेरी को क्लिक कीजिए, वहां पे आपको ये बुक दिखेगी, उसको डबल क्लिक कीजिए और पढ़िए।
बेहद आसान है और दुनिया की सबसे पावरफुल रीडिंग ऐप किंडल है। मैंने इसको करीब पाँच सालों से यूज किया है। आप भी इसको, आप you get use to it. इससे दो फायदे होंगे, एक तो आप एक बेहतर ऐप से जो है बुक पढ़ेंगे अगले कई वर्षों तक, और दूसरा POL SCIENCE HELP कम्युनिटी को भी आप हेल्प करेंगे, जिससे कि इस किताब की चोरी नहीं हो पाएगी और जो भी खरीदेंगे केवल वही पढ़ पाएंगे। So I request you all to visit Amazon and buy this book, और यदि आप पसंद करते हैं तो कमेंट उस पर करना ना भूलें। चलिए अब करते हैं क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू। चलिए शुरुआत करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। The judicial review in the Indian constitution is based on. और फर्स्ट क्वेश्चन ही मुझे लगता है कि इसके चैलेंज करने लायक क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ ये गफलत ये करते हैं कि ये लिखते हैं procedure establish by law and due process of law, जबकि इंडियन जो अब जुडिशियल रिव्यू की जो पावर है इंडियन कोर्ट्स को, high court and supreme court, खास करके सुप्रीम कोर्ट, वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ पे भी जा सकती है आफ्टर मेनका गांधी केस 1978। आप इसको पढ़ लीजिए, जो कि यूएस से हम लोगों ने लिया है। वहां पे पहले प्रोसीजर एस्टैब्लिश बाय लॉ, मतलब दोनों में फर्क क्या होता है, procedure establish by law procedural है कि आपने प्रोसीजरली जो है कानून को सही ढंग से पास किया है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, तो वो वैलिड है। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ उसके अंदर घुस जाता है, उसके कंटेंट पे चला जाता है, उसके सब्सटेंस पे चला जाता है कानून के, कि क्या वो समाज के लिए बेहतर है नहीं है, वो पॉलिसी अच्छी, वो बहुत ही एक कहीं अनचार्टेड टेरिटरी है जहां कोर्ट जाकर के ये देखने लगता है कि ये लॉ पब्लिक इंटरेस्ट में है भी या नहीं है, तो वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है जो यूएस से लिया गया है। इसलिए ये क्वेश्चन मेरे अनुसार से इनवैलिड हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, the matter on which the panchayat enjoys full authority have been listed in eleventh schedule of the constitution. Eleventh schedule में उनतीस मैटर हैं जो कि स्टेट को ट्रांसफर करना था पंचायत को, उन्होंने किया नहीं है पूरा किसी स्टेट ने। इसी तरह से इसका काउंटर पार्ट क्वेश्चन है कि शेड्यूल ट्वेल्व में जो म्यूनिसिपैलिटी से संबंधित है उसमें अठारह सब्जेक्ट ट्रांसफर करने हैं स्टेट गवर्नमेंट को, म्यूनिसिपैलिटीज को। Who was the chairman of the commission appointed by the government of India to review the question of central state relation? यहाँ आप सरकारिया, जस्टिस सरकारिया को याद कर लीजिए, जिनका 1983 में आ, उनकी कमीशन बनी थी, और यहाँ पे आप जस्टिस एम एम पुंछी को भी याद कर लीजिए, जिनकी कमीशन बनी थी दो हज़ार सात में। ये दोनों ही जो है सेंटर स्टेट रिलेशन पे विचार करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा राजमुन्नार कमेटी जो डीएमके गवर्नमेंट 1969 में अपॉइंट किया था, आनंदपुर साहब रिजोल्यूशन जो 1973 में हुआ था, और बंगाल गवर्नमेंट ने भी एक मेमोरेंडम भेजा था, ये सब भी रिलेटेड है जो यूजीसी नेट में पूछी गई है टू सेंटर स्टेट रिलेशन।
The parliament of India consist of, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है लेकिन आसान है। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया जो है, आपको लगता होगा कि लोकसभा और राज्यसभा, आपको जब मैं बोलता हूं तो कुछ मेरे स्टूडेंट, लेकिन जो मेरे अब बहुत ही चतुर स्टूडेंट बन गए हैं या काफी पढ़ लिया है तो आप कहेंगे नहीं सर ऐसा मुझे क्यों लगेगा। यस, नहीं लगना चाहिए, क्योंकि president is the integral part of parliament. ये मैं आपको कहना चाहता हूं कि पार्लियामेंट का तीन हिस्सा है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। अब यहाँ पे आप देखिए कि प्रेसिडेंट जो है वो कैसी ऑफिस है, ये प्रेसिडेंट है, ये लेजिस्लेचर का भी इंटीग्रल पार्ट है और ये एग्जीक्यूटिव का भी जो है इंटीग्रल पार्ट है। सारा एग्जीक्यूटिव बिजनेस जो है वो प्रेसिडेंट के नाम पे इंडिया में होता है, वो वो हेड ऑफ द स्टेट है। तो ये एग्जीक्यूटिव के भी सारे हेड वही हैं और लेजिस्लेचर के भी सारे हेड वही हैं। तो आप यहाँ देखिए किस टाइप का प्रेसिडेंट का रोल हो जाता है। In case of clash between the state and union law, तो डेफिनेटली यूनियन लॉ प्रिवेल करेगा। ये कंकरेंट लिस्ट में ये मैंने आपको कई बार बताया है, यूनियन लॉ प्रिवेल्स, क्योंकि यूनियन को यहाँ ज्यादा पावर दी गई है। अब ये जो क्वेश्चन है क्रोनोलॉजी पे है कि इसमें कौन पहले आया कौन बाद में आया, वैसे इस टाइप के क्वेश्चन मैं पसंद करता करता नहीं हूं, लेकिन फिर भी let us try. तो सबसे पहले जो है A K Gopalan versus state of Madras case 1950 में आ गया था। अब ये केस पे अलग से पांच मिनट बहस की जा सकती है। इसी में वो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ और प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ की भी बहस शुरू हो गई थी, जो भी मैंने आपको बताया। और ये इस केस में जो है फंडामेंटल राइट को बहुत ऊपर रखा गया, सैक्रोसैंक्ट रखा गया था, बाद में उस पर काफी चीजें बदल गई। केशवानंदा भारती जो है वो 1973 में आया था, सॉरी 1973 में, तो उसके बाद आया इमरजेंसी जो लगी वो 1975 में लगी और सबसे लास्ट में 1976 में फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ, जो कि एक लैंडमार्क था। अब यहाँ पे यदि आप देखेंगे, यदि आपको कुछ कुछ भी पता है ना, जैसे मान लीजिए आपको पता है कि सबसे पहले ए के गोपालन केस आया, मान लो आप मान लीजिए आपको पता है, तो आप देखिए टू नंबर केवल दो में है, तो इसका मतलब फिफ्टी फिफ्टी गेम आप खेल सकते हैं। इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए। अब यदि थोड़ा सा भी आपको आइडिया है कि इसके बाद तो केशवानंदा आया होगा, क्योंकि इमरजेंसी तो 1975 में हुई, इतना तो आपको पता होगा, तो केशवानंदा भारती उससे पहले आई होगी, तो आप इसको तुरंत जो है पकड़ लेंगे कि ये सही है, तो यही ऑफिशियल आंसर है। ये एक TIPS भी मैं आपको बता रहा हूँ। What constitute the mean in Aristotle social structure? आपको पता है कि एरिस्टोटल ने एक गोल्डन मीन की अवधारणा या कॉन्सेप्ट दिया था, जो कि गौतम बुद्धा ने भी दिया था अलग तरीके से। तो जो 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 ये गोल्डन मीन है वो उन्होंने निकोमैकियन एथिक्स जो अपनी बुक थी उसमें दिया था। उसमें उनको कहना था कि ना तो एक्सेस किसी चीज का भी नहीं होना चाहिए, एक्सेस डरना भी नहीं है, एक्सेस जो है फियरलेस भी नहीं होना है। उसी तरह इनकम में जो है बहुत रिच को भी वो बुरा मानते थे, बहुत पुअर को भी, तो मिडिल क्लास जो है वो उनके लिए मीन था। Of course The word federation is used in which part of the Indian constitution? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इनफैक्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कोई फेडरेशन नाम का कोई वर्ड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि in union of state, India which is Bharat is a union of state, ये पहला ही आर्टिकल में लिखा हुआ है। तो हम लोग, जबकि थ्री लिस्ट है शेड्यूल सेवन में, स्टेट, कंकरेंट, यूनियन, लेकिन फेडरेशन वर्ड कहीं नहीं यूज किया गया। Very good question. Robert Merton's concept of political machine in a large city is associated with, ये अब क्वेश्चन जो है आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। ये ऐसा पूछ रहे हैं जैसे कोई बहुत यूनिवर्सल फिनोमेना है, जबकि ये अमेरिका की पॉलिटिक्स है। अब अमेरिकन सिटी पॉलिटिक्स को यहाँ क्यों पूछा जाए, ये यहाँ पे फॉल्टर करते हैं, क्योंकि ये सब क्वेश्चन यूजीसी नेट से ये लोग कॉपी पेस्ट करते हैं कहीं से। अब यहाँ पे देखिए पॉलिटिकल मशीन जो कॉन्सेप्ट है, है बहुत इंटरेस्टिंग, रॉबर्ट मेटन ने इसको दिया है और भी कई लोगों ने दिया है। उसमें बेसिकली यूएस जब बन रहा था, एक तरह से जब फॉर्मेटिव स्टेज में था, इमिग्रेशन हो रहे थे, अब न्यूयॉर्क है, फिलाडेल्फिया है, इस टाइप की बड़ी बड़ी सिटी जब इवॉल्व कर रही थी, तो वहां पे कुछ जो बॉसेज होते थे, जिसको आप कह लीजिए सिटी के इलीट्स, और वो लोग जो है आ, मतलब पॉलिटिकल मशीन जैसा एस्टैब्लिश ऑर्गेनाइजेशन करते थे, जो कि गवर्नमेंट तो उतना नहीं कर पा रही थी कि इमिग्रेंट जो आ रहे हैं उनके लिए क्या सुविधा हो, लोगों को कैसे एम्प्लॉयमेंट मिले, कैसे ट्रेनिंग मिले, कैसे सिक्योरिटी मिले, और ये सब वो बॉसेज अपने पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू करते थे और उसी को पॉलिटिकल मशीन कहा गया। और बाद में जब डेमोक्रेट या रिपब्लिक जब इलेक्शन की टाइम आती थी तो उसी बॉसेज में से किसी को अपना नॉमिनेशन बना देते थे, नॉमिनेट, और वो किसी टाइम वो रिपब्लिक रिपब्लिकन पार्टी का वो मेंबर बन जाता था, कभी डेमोक्रेट, बहुत ज्यादा उसका फ्लेक्सिबल था कि किसमें जाएगा। लेकिन एक्चुअल जो कमांड था सिटी के इन सब चीजों का सुविधा देने का, वेलफेयर एंड अदर्स जो कि गवर्नमेंट को देना चाहिए, वो ये बॉसेज जो हैं, एलिट्स कह लीजिए, डोमिनेंट पीपल कह लीजिए, वो लोग पॉलिटिकल मशीन के थ्रू देते थे। ये रॉबर्ट मेटन ने कहा था। तो ये फंक्शनलिज्म से है, मतलब उनका वो एक पर्टिकुलर फंक्शन सोसाइटी का जो है पॉलिटिकल मशीन करते थे, जो कि बेसिकली गवर्नमेंट का फंक्शन था, लेकिन करते थे political machine by the bosses of the और elites of the city. Difficult question. In the financial sphere of constitution, ये बहुत अच्छा है। ये कहता है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि सेंटर और स्टेट के बीच में फाइनेंस का बंटवारा होगा, कैसे बंटवारा होगा, क्या फेवर ऑफ सेंटर होगा स्टेट। एक्चुअल सही आंसर है कि देयर इज नथिंग मेंशन कि भाई कैसे बंटवारा करना है, केवल ये लिखा हुआ है आर्टिकल 280 में, अगेन मेमोरी से बोल रहा हूं, चेक कर लीजिएगा, कि फाइनेंस कमीशन जो है वो एक एस्टैब्लिश होगा जो कि सेंटर और स्टेट के बीच में जो टैक्स और अदर जो रिसोर्सेज है उसका बंटवारा करेगा। कॉन्स्टिट्यूशन बस इतना ही कहती है, और ये काम फाइनेंस कमीशन का है, बंटवारा करना फाइनेंसेस का।
What is the correct sequence of the following president in USA? Again difficult, क्यों यूएसए पे इतना ज्यादा ये पूछ रहे हैं, I don't know. अब यहाँ पे देखिए, uh, मतलब यदि आपको थोड़ा बहुत अंदाज है तो आपको पता होगा कि रूजवेल्ट जो है वर्ल्ड वॉर टू के टाइम में थे, यदि इतना भी पता है आपको, और ये सब तो बहुत बाद में आए हैं, क्लिंटन, कैनेडी भी आपको पता होगा उसके बाद आए हैं फिफ्टीज या सिक्सटीज में। तो यहाँ फर्स्ट यदि आप देखें तो दो में आता है, तो ये सही हो सकती है, ये सही, तो आपने फिफ्टी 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 TIPS खेला तो दो तो गायब हो गए। अब वन के बाद फोर है, तो यदि आप देखें कि रूजवेल्ट के बाद फोर में कैनेडी, तो ये सही बैठता है क्योंकि जॉर्ज बुश जो है सीनियर वो भी बाद में आए थे, बहुत बाद में, उनका बेटा भी बाद में जो है कुछ साल बाद उनके ही बाद जो है जॉर्ज बुश जूनियर भी प्रेसिडेंट बना, तो बिल क्लिंटन तो बहुत बाद में आए हैं, तो इसलिए आप इसको जॉन एफ कैनेडी को फोर मान सकते हैं। तो सही यही है क्योंकि इसमें तो आ, इसमें क्या हो जाता है, वन के बाद फोर, सॉरी वन के बाद फोर दोनों में है, तो दोनों में अभी आप कुछ नहीं छांट सकते। अब आप आइए यहाँ टू है जॉर्ज बुश और यहाँ पे है थ्री बिल क्लिंटन, तो चूंकि जॉर्ज बुश पहले आए हैं इसलिए सही जो है फर्स्ट है। This way you can go. Of course it difficult है क्योंकि ऑप्शन भी बहुत क्लोज हैं। अब रीजन एजर्शन क्वेश्चन आइए, इसमें कई, कई सारे हैं तो उस पर भी हम लोग चर्चा कर सकते हैं। इसमें एजर्शन है fundamental rights are enshrined in the constitution for the people, ये तो बिल्कुल सही है। पहले तो देखिए सबसे पहला मैं इसमें TIPS दूंगा, आपने से कई ने कहा है कि इसके बारे में TIPS दीजिए। फर्स्ट है कि दोनों स्टेटमेंट को पहले मत सोचिए कि वो एक्सप्लेन कर रहा है कि नहीं, पहले केवल देखिए कि दोनों ट्रू हैं या फॉल्स हैं, तो ये ट्रू है। People can move court for violation of fundamental rights, एकदम बिल्कुल सही है, ये ट्रू है। अब आप देखिए कि क्या ये जो रीजन है वो इसको क्या एक्सप्लेन कर पाता है किसी भी तरीके से, तो ये करता है, मतलब ऑफ कोर्स बहुत डायरेक्टली नहीं, people can move to the court क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशन में इंश्राइंड है, इसलिए मेरे हिसाब से इसको जो है both A and R are true and R is the correct explanation of A में मार सकते हैं। When a money bill passed by Lok Sabha is sent to the Rajya Sabha, it must be returned to the Lok Sabha by the Rajya Sabha within how many days? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैंने आपको कई जगह एक्सप्लेन किया है, आर्टिकल भी बताया 110, 111, दो आर्टिकल जो है मनी बिल से रिलेटेड है। मनी बिल वो होती है जो टैक्सेशन लगाने या कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से खर्च करने से रिलेटेड है। चूंकि ये पर्स की बात है, मनी की बात है, इसमें लोकसभा को ओवरराइडिंग पावर दिया गया है ओवर राज्यसभा, केवल ये लोकसभा में ही प्रेजेंट हो सकता है। उसको सर्टिफाई करना कि ये मनी बिल है या नहीं, उसकी फाइनल अथॉरिटी जो है स्पीकर ऑफ लोकसभा है। इसको प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन से ही बिल को जो है टेबल किया जाता है और इस बिल को प्रेसिडेंट लौटा भी नहीं सकता है। अदर बिल्स को जो है जब दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट से पास हो जाए उसके बाद भी प्रेसिडेंट बिफोर एसेंटिंग एक बार रिकंसिडरेशन को लौटा सकता है, मनी बिल को नहीं लौटा सकता है। और इसमें एक और है कि इसमें राज्यसभा को इतना लिमिटेड पावर है कि 14 डेज के अंदर उसको जो है वो लौटाना होता है। एक बार यदि लोकसभा ने अपनी बिल पास करके भेज दी, यदि नहीं लौटाता है तो उसको मान लिया जाएगा कि लोक राज्यसभा ने भी पास कर दिया, दोनों हाउस से पास माना जाएगा। इसमें एक और है कि Rajya Sabha can recommend some amendment, वो कह सकते हैं इसमें ये चेंज करो, लेकिन Lok Sabha is now not bound by that, वो कह सकती है नहीं मैंने उसको नहीं माना, और नहीं मानेगी तो उसको पास मान लिया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा इसमें ओवर राइडिंग पावर लोकसभा को है over Rajya Sabha in case of money bill. The recruitment to civil service in India is based on the recommendation of, ये अब कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, मैं स्टिल इसमें हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूं, मैंने जितना पढ़ा हड़बड़ी में मुझे लगता है कि लॉर्ड मैकेले, क्योंकि एप्पल बाई की कमेटी जो बनी थी वो रिक्रूटमेंट से रिलेटेड नहीं थी, रिफॉर्म से रिलेटेड थी। इसके बेसिस पे APA Indian Institute of Public Administration Delhi में खुला और काफी सारे काम हुए, एनएम डिपार्टमेंट बने। ये दोनों तो रिफॉर्म्स थे, लेकिन लॉर्ड मैकेले के बेसिस पे ही रिक्रूटमेंट, मेरिट बेस्ड रिक्रूटमेंट जो है इंडिया में सिविल सर्विसेज की शुरू हुई। सो मेरे अनुसार से लॉर्ड मैकेले होना चाहिए। Who said that the world at world at every stage is both a product and a prophecy? ये बहुत अच्छा स्टेटमेंट है हेगल का। इसका मायने समझना आपके लिए जरूरी है। हेगल, आपको पता है कि डायलेक्टिकल जो आइडियलिज्म के जनक रहे हैं, उसको मार्क्स ने जो है डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म में कन्वर्ट किया। उनका ये कहना है कि जो ह्यूमन प्रोग्रेशन होता है, इवोल्यूशन होता है, वो आइडिया का इवोल्यूशन है, और आइडिया इवॉल्व होता है through dialectical process. Dialectical process क्या है कि हर आइडिया में ही फ्यूचर के जो प्रोग्रेसिव आइडिया है वो छुपे होते हैं, और इसके साथ में उसमें जो कंट्राडिक्शंस हैं वो भी छिपे होते हैं। तो उसको उन्होंने, मान लीजिए, उन्होंने तो वर्ड नहीं यूज किया था, लेकिन मान लीजिए कई लोगों ने उसको कहा कि उसको थीसिस मान लीजिए। तो जो उसके अगेंस्ट में जो आइडिया निकल के आती है, जो उसके कंट्राडिक्शन को हाईलाइट करती है, वो एंटीथेसिस हो गया। और इन दोनों के इंटरेक्शन से एक हायर आइडिया इवॉल्व करती है जो सिंथेसिस है, जिसमें कि थेसिस का भी पार्ट है और एंटी एंटीथेसिस का भी, और वो फाइनल प्रोडक्ट किसी टाइम में आता है। तो उनका कहना था कि वर्ल्ड में जो भी आप अभी देख रहे हैं, जो सामने आपके आ रहा है, वो एक सिंथेसिस है, तो वो प्रोडक्ट है, लेकिन उसमें खुद उस प्रोडक्ट थोड़े दिन में जो है वो थेसिस में बदल जाएगा और वो उसमें छिपे होंगे फ्यूचर की बातें, जिससे कि फ्यूचर प्रोग्रेशन होगा, प्रोफेसी। तो हर स्टेज जो है वो एक फाइनल प्रोडक्ट भी है और फ्यूचर का आइडिया भी, मतलब प्रोफेसी भी उसमें है। यही हेगल का कहना था। In India the power of judicial review is enjoyed by, ये यदि आपको बहुत आसान क्वेश्चन लगना चाहिए, दोनों Supreme Court, High Court. Supreme Court article 32 के तहत, हाई कोर्ट 226 के तहत आप इसको कोर्ट में जा सकते हैं रिट पिटीशन के लिए, और वहीं पे जो है जुडिशियल रिव्यू की बातें सामने आ जाती हैं।
The headquarters of Economic Commission for Asia and Far East, United Nation की जो इसॉक है उसका एक समझ लीजिए ब्रांच है, इकोनॉमिक एंड सोशल ऑर्गेनाइजेशन जो उसकी Economic Commission for Asia and Far East जो है वो बैंकॉक में सिचुएटेड है। पहले वो जो है संघाई में था, बाद में उसका हेडक्वार्टर चेंज करके बैंकॉक हो गया। That's all. It's difficult question है ये सब। The Election Commission has no role in the election of, ये आसान क्वेश्चन होना चाहिए आपके लिए। Election commission speaker of Lok Sabha के लिए क्यों उसका कोई रोल होगा? कोई रोल नहीं होता है। वाइस प्रेसिडेंट चुनने में होता है, मेंबर ऑफ राज्यसभा, प्रेसिडेंट और लोकसभा सबके लिए होता है। यहाँ पे एक और बात याद रखिए, कई लोग कंफ्यूज करते हैं कि जो पंचायती राज की जो इलेक्शन होती है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के परव्यू से बाहर है, वो स्टेट इलेक्शन कमीशन करवाती है। इस बात को ध्यान रखिएगा, वो इलेक्शन कमीशन का पार्ट नहीं है। आप ये मत मानिए कि स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो सेंट्रल इलेक्शन कमीशन का कोई ब्रांच है, ऐसा नहीं है। वो इंडिपेंडेंट है और वो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के इलेक्शन के लिए एस्टेब्लिश किया गया है। Which of the following words have been added to the preamble of our constitution under 42nd Amendment? 1976 में हुआ था 42nd Amendment, अभी भी आपने देखा उसमें तीन वर्ड इंसर्ट किए गए थे, socialist, secular and also integrity. ये वर्ड भी यूनिटी के साथ, पहले से यूनिटी था उसमें प्रिएम्बल में, तो तीन वर्ड जो है 42nd अमेंडमेंट से इंसर्ट किए गए थे। ये तो इतना आसान लगना चाहिए आपको, कितनी बार आप देख।
Which one of the following has a close affinity to rule of law? ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है। आप सोच सकते हैं कि जुडिशियल सुप्रीमेसी भी रूल ऑफ लॉ को हेल्प करता है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, लिमिटेड गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, सेपरेशन ऑफ पावर भी रूल ऑफ लॉ को, लेकिन मैं जाऊंगा लिमिटेड गवर्नमेंट के तरफ। वैसे ये कंफ्यूजिंग हो सकता है, क्यों मैं लॉजिक दे रहा हूं। बेसिकली देखिए, इंग्लैंड में रूल ऑफ लॉ है, बहुत स्टैब्लिश है, वहां तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, वहां जुडिशियल सुप्रीमेसी भी नहीं है, वहां कोई सेपरेशन ऑफ पावर तो खैर है, लेकिन उस तरह से नहीं है जैसे कि यूएस में होती है बिटवीन एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर, थोड़ा घालमेल तो रहता है, लेकिन लिमिटेड गवर्नमेंट है। रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, मतलब कि एक कॉन्स्टिट्यूशन है जिससे जिससे कि सिटीजन भी बंधे हुए हैं और स्टेट भी बंधा हुआ है। स्टेट कोई मुक्त नहीं है, आर्बिट्रेरी नहीं है कुछ भी कर ले, तभी कानून का राज होता है कि कानून दोनों पे ही, सिटीजन और गवर्नमेंट या स्टेट पे समान रूप से लागू होता है और सभी व्यक्तियों पे भी समान रूप से लागू होता है। इसलिए limited government I will go, which is the corner stone of liberalism and rule of law उसी से निकलता है। यहाँ रूल ऑफ लॉ में ए वी डाइसी को जरूर याद कीजिएगा, जिन्होंने rule of law basically propound किया था, ए वी डाइसी। ये पूछा जाता है, ये ज्यूरिस्ट थे, रूल ऑफ लॉ इनका एक कॉन्सेप्ट है जो बाद में पूरे दुनिया में कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म में अडॉप्ट किया गया। The structure of administration in various union territory, तो ये आप कंफ्यूज कर सकते हैं कि प्रिस्क्राइब किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में, determined by the union home ministry या पार्लियामेंट, बहुत कंफ्यूजिंग है, लेकिन actually it is determined by president, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरह से, अब ऐसे तो सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, लेकिन आर्टिकल 239, इस आर्टिकल को भी याद कर लीजिए, इसी के अंदर जो है पुडुचेरी 239 ए में आते हैं पुडुचेरी का विधानसभा, और 239 ए ए में आता है दिल्ली का विधानसभा। ये सब याद होना चाहिए आपको, उसको पढ़ लीजिएगा। तो प्रेसिडेंट डिसाइड करता है कि उसके बिहाफ में किस नाम से एडमिनिस्ट्रेशन होगा। लक्षद्वीप में मान लीजिए कोई एडमिनिस्ट्रेटर कह ले, दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर कह ले, या कहीं पे और कुछ कह ले, लेकिन वो प्रेसिडेंट ही रूल करता है उसके थ्रू। तो यदि आप कहेंगे तो दिल्ली में भी एक तरह से प्रेसिडेंट रूल करते हैं थ्रू लेफ्टिनेंट गवर्नर, और विधानसभा भी है तो उसका डुअल नेचर है, एम्फीबियस है आर्टिकल 239 ए के तहत। तो प्रेसिडेंट रूल करते हैं, इसका मतलब एक तरह से क्या है, प्राइम मिनिस्टर रूल करते हैं, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रूल करती है थ्रू यूनियन ऑफ कैबिनेट या council of minister. In the field of nuclear strategy MAD के मतलब क्या होता है? मैड बहुत बार मैंने आपको बताया है, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन। ये न्यूक्लियर वेपन वॉर के केस में आता है कि यदि दो स्टेट में, कंट्री में न्यूक्लियर वॉर हो जाए तो कौन बचेगा। अब वो हालत तो रही नहीं कि अमेरिका जापान पे गिरा देगा, जापान देखता रहेगा। आज के डेट में तो बहुत सारे न्यूक्लियर स्टेट हो गए हैं, तो दो न्यूक्लियर स्टेट यदि लड़ते हैं तो दोनों एक दूसरे को बर्बाद कर देंगे, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन। और इसको मैड प्रिंसिपल के बेसिस पे कई लोग कहते हैं कि न्यूक्लियर वेपन ने वॉर को एक तरह से पॉसिबिलिटी को खत्म कर दिया है बिटवीन न्यूक्लियर स्टेट। ये भी एक अच्छी बात भी मानी जाती है कि एक डिटरेंट है वॉर के अगेंस्ट में, क्योंकि मैड है।
ये पहला क्वेश्चन जो मैं बोल रहा था कि मैंने इंग्लिश के एक दो केवल वोकेबलरी के ले लिए हैं। जैसे इसमें ये कह रहा है कि इस वर्ड जो इनसैटिएबल है उसका सिनोनिम इसमें से कौन सा है। अब देखिए इनसैटिएबल मैंने क्यों लिया, ये इतना मतलब इंपॉर्टेंट वर्ड है। हॉब्स को आप याद कीजिए, उनका कहना था कि ह्यूमन जो है उसमें इनसैटिएबल डिजायर है for power and material possession, और उस पावर को ही वो एक्वायर करने के लिए जो है जीवन भर जब तक मर नहीं जाता वो लगा रहता है, क्योंकि power is the means for material possession. तो इनसैटिएबल मतलब, मतलब उसको आप बुझा नहीं सकते हो, मतलब वो प्यास जो आप मिट नहीं सकती है, मतलब वो आपके डिजायर जिसको कितना भी कोई आपको संपत्ति दे दे वो मिट नहीं सकती है। तो इनसैटिएबल मतलब कि अनक्वेंचेबल, क्वेंच मतलब क्या होता है, प्यास मिटाना, अनक्वेंचेबल क्वेंचेबल है मतलब आप उसको क्वेंच नहीं कर सकते हो। तो ये it's a good but difficult हो सकता है कुछ लोगों के लिए, आपको वोकेबलरी सीखनी चाहिए। मुझे मौका मिला तो मैं इस वीडियो बनाऊंगा। A common high court for two or more states and for union territory may be established by a law by the parliament. ये तो सीधा ये सब चीजों को याद कर लीजिए कि कॉमन हाई कोर्ट जो है दो और दो स्टेट को मिला करके जो है वो पार्लियामेंट के लॉ से जो है बनाया जा सकता है। ये, ये एकदम बिल्कुल निहित है, कॉन्स्टिट्यूशनल है ये।
The constitutional assembly was constituent assembly कर लीजिए इंडिया का, एस्टैब्लिश अंडर, ये भी मैंने कितनी बार आपको बताया, कैबिनेट मिशन प्लान 1946 में। अब कैबिनेट मिशन क्या था उस पर अलग चर्चा हो सकती है। उसके तहत ही इलेक्शन हुए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, इनडायरेक्ट इलेक्शन जिसमें करीब ओनली 11% इंडियन पीपल ने भाग लिया था, बहुत लोग नॉमिनेटेड थे, उसके बेसिस पे जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी। इनडायरेक्ट इलेक्शन था, याद रखिएगा, इस तरह कोई खास उसमें डायरेक्ट इलेक्शन उसमें जैसा नहीं था। The main purpose for the grant of fundamental rights to the Indian Indian citizen is, main purpose for the grant of fundamental right to the Indian citizen is, अब पर्पस क्या है? पर्पस क्या है? सिविल लिबर्टीज है, तो आप उसको यदि ट्रांसलेट करेंगे तो प्रोटेक्शन ऑफ इंडिविजुअल लिबर्टी यही आएगा। बाकी सोशलिस्ट सोसाइटी नहीं है, वो तो डीपीएसपी में है। इंश्योर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी ये भी नहीं है, establishment democratic. In international relation the principle that underlines the great power system. अब ये बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है, डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन इसको यदि आप थोड़ा स्टडी करेंगे, जैसे मैंने भी पाँच दस मिनट देखने की कोशिश की कि इसको मुझे भी थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा था, उसे कोऑपरेशन तो हो नहीं सकता, आइडेंटिटी तो कंस्ट्रक्टिविज्म में है, रेसिप्रोसिटी और डोमिनेंस में मैं कंफ्यूज कर रहा था, लेकिन रेसिप्रोसिटी का कोई मायने नहीं है। तो ये बेसिकली डोमिनेंस है, कॉमन सेंस से भी आप कह सकते हैं। लेकिन ग्रेट पावर सिस्टम होता क्या है, मतलब इंटरनेशनल रिलेशन का वो प्रिंसिपल है जहां पे कि ऑलवेज माना जाता है कि वर्ल्ड में कुछ ग्रेट पावर वाले स्टेट उभर जाते हैं, जैसे अभी यूएसए है और कुछ और भी कह सकते, चाइना है और यूके पहले से था। एक समय में कंसर्ट ऑफ यूरोप जो है वो ग्रेट पावर सिस्टम था, एक समय में यूके, जर्मनी, फ्रांस ये था यूएसए के साथ में। तो बदलता रहा है ग्रेट पावर स्ट्रक्चर जो है या ग्रेट पावर सिस्टम जो है, आ, लेकिन वो वर्ल्ड को एक स्टेबिलिटी देता है, एक फॉर्म देता है इंटरनेशनल रिलेशन में, उसकी डोमिनेंस चलती है और और जो अदर जो लोअर या मिडिल पावर है वो उनकी बात को माननी पड़ती है। इस टाइप की बातें तो डोमिनेंस पे बेस्ड है। अब अगेन आइए reason assertion type of question. There are three list dividing legislative authority between the union and the state in India. ये क्या है? ये ट्रू है। India has a federal system, ये क्या है? ये भी ट्रू है। India has a federal system. Of course, there are three lists dividing legislative authority within union and state in India. तो क्या ये रीजन एजर्सन को आ, करता है एक्सप्लेन? यस करता है, क्योंकि फेडरल है इसलिए वो तीनों में बांटा गया है, तो इसको आप कह सकते हैं सी। रेसिडुअरी पावर का मायने क्या होता है, ये मैंने शायद आपको बताया है, नहीं तो आप जान लीजिए। रेसिडुअरी पावर एक जनरल वर्ड है। मान लीजिए आपने पावर का बंटवारा किया, जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है state, concurrent and union list में, लेकिन मान लीजिए कि कोई ऐसी बात है जो कि बाद में पता लगे तीनों लिस्ट में नहीं है, ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं under the sun many and many item, तो उसको रेसिडुअल पावर बोलते हैं जो कहीं नहीं है। ऐसा ऑफिसेज में भी होता है। मान लीजिए दो ऑफिसर के बीच में आपने बंटवारा किया, ये एक्स काम करेगा, ये वाई काम करेगा, किसी टाइम में कोई बोलेगा ये सर जेड काम कौन करेगा, अरे ये तो दोनों में से कहीं फॉल नहीं कर रहा है, तो उसको रेसिडुअल पावर बोलते हैं या रेसिडुअरी। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये है कि residuary power lies with यूनियन। मतलब कि यदि आ, ये vested in the over which over which the central government possesses right to legislate. तो रेसिडुअल पावर क्या है कि which have not been included in any of the three list, the union, state and the concurrent list, ठीक है। और उसके ऊपर किसको पावर है? वो यूनियन पार्लियामेंट को पावर है उस पर बनाने का। The objective resolution which formed the basis of preamble of the constitution was, was moved in the Constituent Assembly by whom? अब ये भी आपके लिए बहुत इजी होना चाहिए, आपको पता है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन एक तरह का आत्मा कॉन्स्टिट्यूशन का, उसको प्रेजेंट किया था जवाहरलाल नेहरू ने। Montagu Chelmsford report led to the enactment of, ये भी आपके लिए इजी होना चाहिए, आपको पता है कि उस एक्ट को कहा गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। अब यहाँ पे रिलेटेड इंफॉर्मेशन या एडिशनल है कि इस एक्ट से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से दो तीन बातें पूछी जाती हैं। एक कि इसके थ्रू जो है सिख्स को भी सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया था 1909, जिसको कि मोरले मिंटो रिफॉर्म कहते हैं, उसके थ्रू मुस्लिम को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था और 1909 से सिख्स को। इसके अलावा दूसरी बात इसमें जाना चाहिए, इसके थ्रू डायआर्ची लाया गया था। डायआर्ची क्या है, एक क्वेश्चन इसी पेपर में और है, जिसमें कि दो सब तरह के सब्जेक्ट बने, एक जिसमें कि चुने हुए जो प्रतिनिधि हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं पीपल के, वो उसको हैंडल करेंगे, और एक जो कि वायसराय या जो गवर्नर है स्टेट में, बेसिकली प्रोविंसेस में लाया गया था, उसका जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है वो उसको हैंडल करेगा। मतलब डुअल गवर्नमेंट, डायआर्ची का मतलब ये है। The judges can be removed from their office before the expiry of their term on the grounds of proved misbehavior and incapacity. Article 124(4). Ground भी देख लीजिए, याद कीजिए, proved misbehavior और incapacity. Whereas president को impeach किया जाता है violation of constitution पे। ये बातें एडिशनली याद रखिए। अब ये कहा जाता है कि इसका मेथड जो है वो 124(4 में है, जो कि फर्स्ट में लिखा हुआ है। यदि दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट एक स्पेशल मेजोरिटी से इंपीचमेंट मोशन को पास कर दे, स्पेशल मेजोरिटी है टोटल मेंबरशिप का 50% से ज्यादा होना चाहिए, प्लस जो प्रेजेंट है उसका 2/3 से अधिक वोट करना चाहिए। ये मैंने आपको बहुत बार एक्सप्लेन किया है। तब प्रेसिडेंट जो है अपने प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से उस जज को हटा सकता है। अब यहाँ पे एंटोनिम, जिसको अपोजिट, वहां सिनोनिम हम लोगों ने लिया था, ये जो वर्ड है आर्डस, आर्डुअस, मेरी प्रोनाउंसिएशन अच्छी नहीं है, आर्डुअस जो भी आप कह सकते हैं, आर्डुअस, आर्डुअस वर्क। तो आर्डुअस वर्क जो है वो क्या है, जिसका सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि अभी जब से ये अफगान क्राइसिस हुई है तो इंडिया जैसे कंट्री के लिए अपने लोगों को इवैक्यूएट करना काबुल के एयरपोर्ट के थ्रू, ये एक आर्डुअस टास्क है, बहुत डिफिकल्ट टास्क है, बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क है। तो उसका एंटोनिम क्या होगा, अपोजिट मीनिंग क्या होगा, easy task, easy, arduous, easy.
अब आइए यहाँ पे दो स्टेटमेंट रीजन असर्शन फिर से आ गया है। Interest group complete for, अब कंप्लीट ये गलत लिखा है, कंपीट पढ़िए इसको, compete for making their voices heard and interest protected by the decision maker in political system. ये सही है, इंटरेस्ट ग्रुप तो कंपीट करते ही हैं आप अपनी बात को मनवाने के लिए। Interest group extend support to political parties in a consistent manner, यहाँ वर्ड है कंसिस्टेंट, ये फॉल्स है। क्यों? इंटरेस्ट ग्रुप को क्या है, जैसे किसान लीजिए, एक इंटरेस्ट ग्रुप है, आज वो गवर्नमेंट, बीजेपी की गवर्नमेंट के अगेंस्ट में जो है आंदोलन कर रहे हैं, कल को बीजेपी गवर्नमेंट उनकी बात मान लेगी और कांग्रेस की गवर्नमेंट आएगी तो, और कांग्रेस की गवर्नमेंट ने कोई उसके अगेंस्ट में किया तो वो बीजेपी के साथ हो, हो सकते हैं और कांग्रेस के अपोजिट हो सकते हैं। उनका कंसिस्टेंट क्यों रहेगा? जो उनके इंटरेस्ट को फेवर करेगा उस पॉलिटिकल पार्टी को वो सपोर्ट करेंगे। तो इसमें क्या है, A is true but R is false. The most essential principle of liberalism is, अब लिबरलिज्म का मायने क्या होता है? लिबर्टी। लिबरलिज्म किस चीज पे बेस्ड है, उसके लिए सबसे बड़ा प्रिंसिपल क्या है? लिबर्टी, मतलब freedom. Plato appropriated the idea of, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, मीडियम क्वेश्चन है, ये एक बार आप जान लेंगे तो आपको अच्छा रहेगा कि प्लेटो ने खुद जो आइडिया लिए थे वो इनसे लिए थे, पारमेनिडेस, प्रोनाउंसिएशन पे मत जाइए, आप खुद अच्छा प्रोनाउंस कीजिए, हेरक्लिटस एंड सोक्रेट्स। तो इस तीनों से इन्होंने ये इंस्पायर्ड थे। यहाँ पे एक बात जानिए कि उस समय में इंस्पायर होने का मेन मायने क्या था। प्लेटो की जितनी आप थ्योरी पढ़ेंगे ना, वो आप ध्यान दीजिए कि वो मेटाफिजिक्स पे जाते हैं, इंटेलिजिबल वर्ल्ड पे जाते हैं, knowledge is virtue, virtue is knowledge, वो गॉड पे नहीं जाते हैं, रिलीजन पे नहीं जाते हैं। तो कैसे रिलीजन से हट करके लॉजिक, रीजन और समाज को बनाया जाए, मतलब सेकुलरिज्म का एक शुरुआत कह लीजिए, वो ये सब इन ऑथर्स ने शुरू किया था। तो इसलिए ऑल ऑफ दिस है। The president can dismiss a minister at his discretion, no. Can dismiss a minister on the advice of Prime Minister? Yes, very much. Can dismiss a minister on the advice of Chief Justice of India? No. And cannot dismiss a minister? No, he can. Identify the correct chronological sequence in which following, uh, became Prime Minister of India. अब अगेन ये क्रोनोलॉजी पे तीसरा क्वेश्चन है। Uh, if you know कि सबसे पहले तो आपको ये पक्का लगेगा कि लाल बहादुर शास्त्री तो प्राइम मिनिस्टर बने थे, ये तो सिक्सटीज में, 65 में इनका डेथ हुआ था। तो 3 देखिए कहाँ है। अब आपको वाओ, मतलब हमें आगे देखने की जरूरत नहीं है, फर्स्ट इज ट्रू। तो ये TIPS को आप यूज कर सकते हैं, इससे आगे मैं भी डिस्कस नहीं कर रहा हूं। The Dalit Panther movement was launched in, ये आपको पता होना चाहिए कि महाराष्ट्र में दलित पैंथर मूवमेंट लॉन्च हुआ था। ये यंग दलित स्टूडेंट थे और बाद में और भी रिवोल्यूशनिस्ट आ गए। ये लोग मतलब कि इसको बोलते हैं ना, फोर्स के बल पे दलितों की इक्वालिटी को लाना, एक तरह का मिलिटेंट दलित मूवमेंट आप कह सकते हैं, दलित पैंथर। लेकिन इसने काफी अच्छे भी किए, जिसको कहते हैं लिटरेचर एंड मैगजीन्स एंड जो जो क्रिएटिव जो होता है दलितों का आर्ट क्राफ्ट, उसको भी उन्होंने काफी प्रचार किया, Dalit Panther. After a bill has been passed by the parliament and set to, sent to the president for his reconsideration, what he can do? इनके प्रेसिडेंट के पास में दो तीन ऑप्शन है। आइदर तो वो एसेंट दे देगा, मींस अप्रूवल दे देगा, साइन कर देगा, बात खत्म हो गई, एक्ट बन जाएगी। सेकंड, वो एक बार लौटा सकता है रिकंसिडरेशन के लिए पार्लियामेंट को, जो यहाँ लिखा है he can send back it for reconsideration. लेकिन मनी बिल के केस में नहीं, मनी बिल के केस में उसको साइन करना है या रिजेक्ट करना है, या वो रिफ्यूज भी कर सकता है, लेकिन मतलब रिफ्यूज जो है एक बार दोनों पार्लियामेंट से पास हो गई तो बहुत अन, मतलब इसको अनएक्सेप्टेबल माना जाता है। और एक उसके पास में ये है कि पॉकेट वीटो भी है, मतलब वो कितने भी टाइम तक जो है ना तो वो रिफ्यूज करेगा साइन करने से, ना वो लौटाएगा, वो अपनी टेबल पे उसको छोड़ देगा। ऐसा भी किया गया है, जिसको पॉकेट वीटो बोलते हैं, प्रेसिडेंट का पॉकेट वीटो। और वो अपने आप में ही सड़ जाएगा, मतलब वो ऐसे ही रखा रहेगा। ऐसा हुआ था, पढ़ा है मेमोरी से बोल रहा हूँ, पोस्टल बिल को ज्ञानी जैल सिंह ने शायद पॉकेट वीटो का यूज किया था। The contingency fund in India has been placed at the disposal of, तो ये जो है प्रेसिडेंट के डिस्पोजल पर रखा जाता है। कंटिजेंसी फंड है क्या? ये है जैसे कहीं पे बाढ़ आ गई, कहीं पे भूकंप आ गया, जैसे अभी कोरोना आ गई, उसके मतलब के लिए कुछ ऐसा कंटिजेंसी फंड जो एक हाउस होल्ड भी रखता है कंटिजेंसी फंड, तो कंट्री भी रखता है, जिसमें कि बिना पार्लियामेंट के वोट कराए हुए तुरंत उससे निकाल के दिया जा सके। ये आर्टिकल 267 के तरह के तहत या under the article 267 this has been set up the contingency fund. India का जो नॉर्मल फंड है जिसको कि पार्लियामेंट से वोट करके खर्च किया जाता है, उसको बोलते हैं consolidated fund of India, CFI। Again आइए रीजन एजेशन यूएसए पे तो इनका काफी फोकस है पुडुचेरी का, तो यहाँ पे है the Senate of USA is the most powerful second chamber in the world, ये ट्रू है। इन जनरल वहां की जो कांग्रेस है जिसमें कि पीपल्स हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स कह लीजिए, जो लोअर हाउस है और सीनेट दोनों मिलकर बहुत पावरफुल होते हैं। All states in USA enjoy equal representation in the state, ये भी ट्रू है, लेकिन ये इसका एक्सप्लेनेशन मेरे हिसाब से नहीं है, इसलिए both A and R are true but R is not the correct explanation of A. This is not the reason कि why it is most powerful chamber.
Equal protection of law means that, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। रूल ऑफ लॉ का क्या मीनिंग है, इक्वलिटी बिफोर लॉ का क्या मीनिंग है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का क्या मीनिंग है, सब आपको जानना चाहिए। तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का जो मीनिंग है, अगेन देखिए वो जो मैं TIPS देता हूं ना कि चार स्टेटमेंट है, सबसे लंबा कौन है, सबसे बड़ा स्टेटमेंट या लेंदी स्टेटमेंट है ये, और यही जो है सही है। All person should be equally treated under similar circumstances, जिसको प्रोपोर्शनल जस्टिस एरिस्टोटल ने कहा था।
अब आइए next question, the two members who are nominated to Lok Sabha by the president belong to. अब ये खत्म हो चुका है 104 अमेंडमेंट से, तो इसको क्या डिस्कस करना, लेकिन उस समय इसके पहले, अब तो वो दो खत्म हो गए हैं, दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर को प्रेसिडेंट रिकमेंड कर सकते थे, नॉमिनेट कर सकते थे, सॉरी नॉमिनेट नॉट रिकमेंड, तो 104 अमेंडमेंट ने इसको खत्म कर दिया। Which of the following statement is correct about vice president of India? No, Rajya Sabha elect नहीं करती है इसको, लोकसभा राज्यसभा दोनों के मेंबर करते हैं MPs. Elected for 5 year term गलत है। Preside over the joint session of two house, no, speaker preside करते हैं, तो एक ही बच जाता है, he is the he और she is the ex officio chairman of Rajya Sabha. इससे रिलेटेड एक क्यूरियस क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन ऐसा प्रिजाइडिंग ऑफिसर है हाउस का जो वो हाउस इलेक्ट नहीं करता है, वो है प्रेसिडेंट, सॉरी वाइस प्रेसिडेंट, क्योंकि उसको इलेक्ट तो सभी एमपी करते हैं लेकिन वो राज्यसभा का एक्स ऑफिशियो सभापति होता है। The state is necessary evil, this statement refer to, ये हाईली कंफ्यूजिंग आप में से कई स्टूडेंट को लग सकता है, आप सोच सकते हैं। वैसे तो लिबरलिज्म की जो डॉक्ट्राइन है वो स्टेट को नेसेसरी इविल मानती है, यहाँ नियो लिबरलिज्म है तो आप सोच सकते हैं कि ये एनार्किकल तो नहीं हो तो स्टेट को अननेसेसरी इविल मानती है, और मार्क्सियन जो है विदरिंग अवे ऑफ स्टेट कहते हैं तो स्टेट को बिल्कुल हटा देना चाहते हैं, इविल will नहीं, खत्म कर देना चाहते हैं। तो बच जाता है इंडिविजुअलिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, और ये सबसे बेहतर आंसर है। वैसे नियो लिबरल भी कोई बहुत गलत नहीं होगा, थोड़ा बहुत तो वो भी स्टेट को नेसेसरी इविल मानते हैं, नाइट वॉचमैन स्टेट मानते हैं कि मिनिमलिस्ट स्टेट होना चाहिए, जो नॉजिक एंड हयाक का व्यू है। Individualist theory of state basically ये है कि इंडिविजुअल की लिबर्टी सबसे प्रमुख है, इंडिविजुअल से ही सभी फ्लो करता है, स्टेट जो है वो इंडिविजुअल की लिबर्टी को नहीं रोक सकता है, और स्टेट की जितनी पावर बढ़ेगी उतना ही इंडिविजुअल की जो है लिबर्टी घटेगी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ऐसे में इंडिविजुअलिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट जो है स्टेट को एक नेसेसरी इविल मानते हैं कि स्टेट इंडिविजुअल के फ्रीडम के लिए एक तरह से जरूरी भी है, क्योंकि वो नहीं होगा तो अराजकता आ जाएगी, war of all against all जो हॉब्स कहते हैं हो जाएगा, लेकिन उसके पावर को लिमिट भी करना चाहिए जिससे कि इंडिविजुअल लिबर्टी बनी रहे। इसलिए individualist theory of state is the best answer.
Who said men are equal by nature, society through the institution of property has made them unequal? ये तो रूसो का जो इनइक्वलिटी की थ्योरी है, उन्होंने ओरिजिनेशन ऑफ इनइक्वलिटी नाम का एसे भी लिखा था, उसमें उनका कहना है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं मैन मैन को इनइक्वल बना दिया, स्टेट ऑफ नेचर में सभी इक्वल थे क्योंकि कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं थी।
The public good ought to be object of legislature, who said? इसको आप कॉमन सेंस से भी बना सकते हैं। अब देखिए मार्क्स जो है इस टाइप की बातें लॉ वॉ की करते नहीं है, और हॉब्स जो है वो तो एक एब्सोल्यूट मोनार्क की बात करते हैं, लेवाइथियन, तो ये भी नहीं बोलेंगे। और प्लेटो के टाइम में इस तरह की लेजिस्लेचर और इन सब की बात नहीं थी। तो बेंथम जो कि लीगल चीजों पे लीगल थ्योरी ऑफ राइट भी इन्होंने दिया है, तो लीगलिटीज के बारे में बेंथम, और एक्चुअली बेंथम नहीं कहा है, Jeremy Bentham the father of utilitarianism. The fundamental duty of Indian citizen are contained in, ये आपको अब तक याद होना चाहिए, part 4A of the constitution, it was inserted by this 42nd amendment. अभी आपने देखा 42nd amendment ये 1972 में, 1976 में आई थी, उसमें ये पार्ट को इंसर्ट किया गया था fundamental duty 10। Given will again reason assertion है, democratic socialism value unity in diversity, ये ट्रू है। क्यों ट्रू है? क्योंकि डेमोक्रेसी आ गया, ऐसा सोशलिज्म जो डेमोक्रेसी में बिलीव करता है, तो democracy always unity in diversity में बिलीव करता है। जैसे इंडिया ने डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, उसको फेबियन सोशलिज्म कहते हैं, नेहरू जी ने अपनाया था। Cultural pluralism hinders the functioning of democratic institution. Why it should hinder? ये तो गलत है, फॉल्स है। Cultural pluralism should promote functioning of democratic institution. इसलिए आप इसको मान लीजिए आप कि A is true and reason is false, जो भी इसमें से option. The fundamental rights enshrined in the Indian Constitution are, क्या ये एब्सोल्यूट इन नेचर है? नो, एब्सोल्यूट नहीं। एब्सोल्यूट मतलब उसमें कोई रोक टोक बंधन नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, लिमिटनेस नहीं है। एब्रोगेट इन नेचर क्या उसको हमेशा काटा जाता है? No, absolute but have some restriction, ये सही है, मतलब बीच का है, सभी में कई रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं, लेकिन हाँ वो राइट एब्सोल्यूट है, मतलब उसको कोई छीन नहीं सकता हमें से, इसलिए तो फंडामेंटल राइट है, लेकिन वो रेस्ट्रिक्टेड है कई मायनों में। The first backward class commission emphasized which of the following as a condition identifying social and educational backwardness. अब देखिए यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन आपको एडिशनल जानना चाहिए। आर्टिकल 340 कई जगह पूछा गया है कई कंपटीशन में। आर्टिकल 340 बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें लिखा हुआ है कि, कि parliament government can appoint a commission to investigate the conditions of backward classes. उनका सोशियो इकोनॉमिक एजुकेशनल बैकवर्डनेस को कैसे खत्म किया जाए उसके लिए वो रिकमेंड कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस आर्टिकल का यूज करते हुए फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन जो है 1950s में, 1953 में बनाया, जिसको हेड किया काका कालेकर ने, इसलिए इसको नाम दिया गया Kaka Kalelkar commission. This was first backward class commission. और सेकेंड बैकवर्ड क्लास कमीशन जो इतना फेमस या इनफेमस हुआ उसको मंडल कमीशन कहा गया। बीपी मंडल इसके चेयरपर्सन थे, उन्होंने वो सेटअप हुआ था 1979 में, मंडल कमीशन रिकमेंडेशन आई और उस पर उतना सारा चेंजेस हुआ और ओबीसी को रिजर्वेशन मिली, वो सब हुआ। काका कालेलकर कमीशन ने पहली बार ये कहा कि बैकवर्ड, उसमें देखिए क्लास लिखा था, कास्ट नहीं था, लेकिन उन्होंने कहा कि इंडियन पर्सपेक्टिव में caste should be the basis जिसपे कि हम सोशल एजुकेशनल बैकवर्डनेस को हम जज करेंगे। In India, the relation between the union and the states are being regulated according to the direction of the president, the law passed by the parliament, the provisions of the constitution. आपको पता है कि constitution में ही लिखा हुआ है कि स्टेट के ये पावर होंगे, सेंटर के ये पावर होंगे, तीन लिस्ट होंगे and all. The doctrine of limited sovereignty was propounded by, ये ब्रेजनेव ने दिया था। ये दूसरी तीसरी बार मैं बता रहा हूँ। लिमिटेड सॉवरेंटी का डॉक्ट्राइन क्या था कि जितने भी ईस्टर्न ब्लॉक के कंट्री हैं वो उनकी सॉवरेनिटी अनलिमिटेड नहीं है, वो उनको प्रमोट करना है सोशलिज्म अपने यहाँ। यदि कहीं पे भी ऐसा देखा जाएगा कि वो सोशलिज्म को डाइल्यूट कर रहे हैं तो सोवियत रूस जो है वो डायरेक्टली इंटरवीन करेगा, अपनी टैंक भेज देगा। और ये जो है प्राग स्प्रिंग जिसको बोलते हैं चेकोस्लोवाकिया में जो हुई थी, उसको दबाने के टाइम में ये ब्रेजनेव लेकर के आए थे। अब यहाँ पे एक और याद कर लीजिए इसी के बहाने, स्टालिन की जो डॉक्ट्राइन थी सोशलिज्म इन वन कंट्री, उसको भी याद कर लीजिए, एक्सप्लेन मैं अभी नहीं कर रहा हूँ।
67 नंबर क्वेश्चन देखिए, the institution of Lokpal has not been established to this day in India in spite of best effort by the government. अब ये पुराना क्वेश्चन चूंकि 2018 का है तो उस समय में, लेकिन 2019 में शायद जो है मेमोरी से कह रहा हूँ, लोकपाल बन गया था। आ, आपको पता है पिनाकी चंद्र घोष, मैं अगेन मेमोरी से बोल रहा हूँ, वो फर्स्ट लोकपाल थे। अभी जो है प्रदीप कुमार मोहंती जो है लुक आफ्टर लोकपाल बनाए गए हैं, कोई परमानेंट लोकपाल नहीं है। तो ये क्वेश्चन अब डिस्कस करने कोई मतलब नहीं है। उस समय में ऐसा था कि पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में एका नहीं बन रही थी कि विरोधी दल कोई, गवर्नमेंट का ये कहना था कि कोई रिकॉग्नाइज अपोजिशन पार्टी नहीं है बिकॉज 10% से अधिक किसी को सीट नहीं मिला, इसलिए उसके मेंबर होने चाहिए थे सिलेक्शन पैनल में। ये सब लेकर के छोटी छोटी बातों को लेकर टाला जा रहा था। आप इससे ये भी फील कर सकते हैं कैसे लोकपाल को एक, एक तरह से सड़ा दिया गया, जिसके चल, जिसके, जिसके चलते इतना बड़ा अन्ना मूवमेंट हुआ था। लेकिन आज लोकपाल की क्या हालत आप लोगों को पता है, वो इंस्टीट्यूशन क्या कर रहा है हम लोग किसी को पता नहीं, और उसके आज परमानेंट चेयरपर्सन तक भी नहीं ढूंढ पाई है जो डिस्पेंसेशन है। तो ये, ये हालत है लोकपाल की, और, और ना ही केवल सेंट्रल, मतलब सेंटर में, लेकिन इवन दिल्ली गवर्नमेंट में लोकपाल की क्या हालत है जो केजरीवाल चला रहे हैं, मुझे कुछ पता नहीं चलता कि लोकपाल का हुआ क्या। In which one of the following system of government is bicameralism an essential feature? तो बाइकैमरलिज्म जो है वो फेडरल सिस्टम का एक एसेंशियल फीचर है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि फेडरलिज्म में जो स्टेट है या फेडरेटिंग यूनिट है उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए एक हाउस की जरूरत पड़ती है। जैसे अमेरिका में सीनेट है, इंडिया में राज्यसभा है,
लेकिन कहीं ना कहीं वो डाइल्यूट भी हो जाता है। जैसे आप कहेंगे कि हाउस ऑफ लॉर्ड्स तो है लेकिन वहां तो कोई फेडरलिज्म नहीं है, और इंडिया में फेडरलिज्म है लेकिन राज्यसभा जो है उसमें अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन है स्टेट का, और वो तो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग, लेकिन फेडरलिज्म में आपको एक हाउस की जरूरत पड़ती है, जिसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल सीनेट है अमेरिका का, जो ट्रू फेडरल स्टेट भी है। The General Assembly of UNO pass the Declaration of Human Right on, ये तो बिल्कुल रटने वाली है, रोट लर्निंग, 10 दिसंबर 1948, इसको सीधा याद कर लीजिए। ये भी याद कर लीजिए कि इसमें 30 आर्टिकल्स हैं, ये भी कई जगह पूछा गया है।
Who described political theory as the systemic systematic thinking about the purpose of the government? तो ये तो डिफिकल्ट आपके लिए होता है, इस टाइप का अर्बिट जब लाइन पूछ दिया जाता है तो ये बहुत डिफिकल्ट होता है। ये प्लामेन प्लामेनास प्लामेनाच, okay maybe whatsoever. So John Petrov Plamenac, John Petrov Plamenac, ये एक सर्बियन पॉलिटिकल फिलोसफर थे मॉन्टेनेग्रो मॉन्टेनेग्रो से। मॉन्टेनेग्रो तो अभी बाल्कनाइजेशन के बाद जो है वो सब अलग अलग राज्य बन गए हैं, स्टेट बन गए हैं, मतलब कंट्री बन गए हैं, सर्बिया बन गई है, सब ये सब पहले युगोस्लाविया के पार्ट थे। तो उसके एक प्लामेनेस जो है वो पॉलिटिकल फिलोसफर रहे हैं। इन्होंने एनालाइज किया था पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन और थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी की, और उन्होंने ही ये लाइन कहा था कि the systematic thinking about the purpose of the government is political theory. India is known as a parliamentary democracy because, अब ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्यों? Because the executive is responsible to the parliament, yes. The powers have been clearly distributed between center and the state, no, ये फेडरलिज्म का है। The members of the parliament are directly elected by people, no, ये डेमोक्रेसी है। The president is not a member of the parliament, कोई मतलब नहीं, इसलिए सही आंसर ये है। Balance of power is based on, अब आपको पता है कि बैलेंस ऑफ पावर, सिक्योरिटी, ये सारा चीज जो है, एनार्किज्म, सेल्फ हेल्प, सर्वाइवल, ये सारी क्या है, रियलिस्ट पैराडाइम है। Which on which one of the following writs is issue, issued by a higher court asking the lower court to send the record of a particular case to it on the ground that it is not competent to decide the case? यहाँ पे आप कंफ्यूज प्रोहिबिशन एंड सर्टियोरेरी के बीच में कर सकते हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। प्रोहिबिशन में higher court simply lower court को कहता है प्रोहिबिट, आप ये नहीं कर सकते हो, जबकि सर्टियोरेरी उससे थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, उसमें ये कहता है कि okay, I don't think you are competent, perhaps you have overstepped your limit, you send the case to us, वो आप मुझे भेज दो, हम उसको देखेंगे कि आप कर सकते हो कि नहीं। ये सर्टियोरेरी है। तो सर्टियोरेरी एंड
provision are very very similar. अब यहाँ पे हैबिया कॉपर मतलब प्रोड्यूस द बॉडी, मतलब किसी को यदि इलीगल डिटेंशन या अरेस्ट कर लिया गया है तो वो रिट होती है हैबिया कॉर्पस। मंडमस है जैसे कोई government is not doing something, executive is not doing what they should do, तो उसको कहने के लिए कि do this thing, court can say कि, uh, इंक्रोचमेंट को हटाओ, ये, ये रोड को बनाओ, ये सैनिटेशन को ठीक करो, तो या वैक्सीनेशन दो, तो ये मंडमस रिट है। एंड कुओ वारंटो है कि if some, uh, offices, public offices have been occupied illegally, then a writ can be issued by which authority you are occupying this office, quo warranto. तो सही आंसर इसमें है certiorari. The Mexican theory of, sorry, Marxian theory of surplus value is largely derived from the theory of, ये it's a very good question, you should know. एक दो जगह मैंने डिस्कस भी किया है। Karl Marx used David Ricardo's labor theory of value to propound his theory of surplus value. तो रिकार्डो के थ्योरी पे बिल्ट उन्होंने किया था। Again a very good, uh, very good question. Which one of the following are considered as Rawls' two principle of justice? You know उन्होंने दो प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस है। फर्स्ट, फर्स्ट में ये था कि सभी को इक्वल लिबर्टी मिलनी चाहिए, तो वो लिबर्टी प्रिंसिपल है। और सेकंड में उन्होंने इक्वलिटी की बात की थी, उसको डिफरेंस प्रिंसिपल बोलते हैं। तो equality and liberty. Which one of the following is wrong? The prime minister is the head of the cabinet, ये सही है। The prime minister is the head of the government, सही है। The prime minister is the head of the state, wrong है। Who is the head of the state? President is the head of the state. The prime minister is the leader of the majority party in the Lok Sabha, right है। At present, the election commission consists of chief election commissioner and two other member. You should know. पहले जो है सेशन के टाइम से पहले एक ही केवल चीफ मतलब इलेक्शन कमिश्नर होता था, बाद में दो और उसमें ऐड कर दिया गया, उनके पर कतरने के लिए किए गए थे। Which Indian politician is the author of the, uh, recently launched book विकास के पथ? उस समय में हुआ होगा 2018 में, अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिशियन है Nitin Gadkari. The governor of the state nominate the legislative council. अब यहाँ पे मैंने सारा कुछ दे दिया, आप इसको ठीक से पढ़ लीजिएगा, अभी काफी टाइम इसमें लग जाएगा। आर्टिकल 171 में है, केवल 5 स्टेट में ही लेजिस्लेटिव काउंसिल है। ये भी 5 स्टेट को आप याद कर लीजिएगा, perhaps Bihar, Karnataka and, and few more, memory से मैं बोल रहा हूं, आप देख लीजिएगा। 5 स्टेट में ही केवल लेजिस्लेटिव काउंसिल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको जानना। उन 5 स्टेट का नेम भी आपको जानना चाहिए। ये भी आपको जानना चाहिए कि उस लेजिस्लेटिव काउंसिल का इलेक्शन जो है वो सब एक तरह से इनडायरेक्ट वे में होता है, और कैसे कैसे होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। उसमें से गवर्नर जो है वो 1/6 जो मेंबर होते हैं उसको वो नॉमिनेट करते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए nominated by the governor, remainder जो है 1/6 होता है।
According to Max Weber, which one of the following types of authority is the basis of modern bureaucracy? ये तो आप बोलेंगे sir we know that is rational legal. उन्होंने पहले कहा था, पहले के जमाने में ट्रेडिशनल या करिश्मेटिक होती थी, मॉडर्न पीरियड का मायने ही है कि जो अथॉरिटी है वो लीगल रैशनल हो जाती है। If the Rajya Sabha does not send the money bill back to the Lok Sabha within a period of 14 days, तो उसको मान लिया जाएगा कि दोनों हाउस से पास हो गया है। It will be taken to have been passed by the both the houses. ये मैंने अभी जस्ट आपको बताया। The system of diarchy, मैंने ऑलरेडी बता दिया, was introduced in the provinces 1919, Montagu Chelmsford reform और Government of India Act 1990 introduced diarchy in the provinces, dual government, introduction of double government. तो ये डबल गवर्नमेंट का ये नहीं था central state government, it was division of subject delegated to the province into two category. ये बेसिकली था, मैंने आपको बताया ना, दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। एक जो पीपल्स के रिप्रेजेंटेटिव हैं चुने हुए वो उसको हैंडल करेंगे, मिनिस्टर कह लीजिए, और कुछ सब्जेक्ट जो है वो जो गवर्नर का एग्जीक्यूटिव काउंसिल है वो हैंडल करेंगे। One of the criticism for the theory of natural right, natural right क्या है? वो राइट जो स्टेट के बनने से पहले से है, जो सोसाइटी के भी बनने से पहले से है, जो नेचर से हमें मिले हुए हैं, जो लॉक ने कहा लाइफ, लिबर्टी, प्रॉपर्टी की राइट नेचुरल राइट है। तो इसको आप इतना जानने के बाद आप सीधा बोलेंगे assumes that the rights exist prior to society, even society state सबके प्रायर है। ये इसकी क्रिटिसिज्म भी मानी जाती है। The entitlement theory of property has been propounded by, तो आपको पता है इंटाइटलमेंट थ्योरी ऑफ जस्टिस या entitlement theory of property Robert Nozick ने दिया है। If a no confidence motion is adopted by the Lok Sabha, then क्या होता है? Government falls. So council of minister भी रिजाइन हो जाती है एक तरह से, प्राइम मिनिस्टर भी रिजाइन कर देता है। लेकिन ये क्वेश्चन मुझे लगता है इनवैलिड हो जाएगा because all of the above नहीं हो सकता, क्योंकि पार्लियामेंट डिसॉल्व नहीं होती है। लोकसभा में भी डिसॉल्व, लेकिन वो भी डायरेक्ट नहीं होता। सपोज कि एक गवर्नमेंट वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हार गई, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया, तो प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर देगा, डेफिनेटली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी उसके साथ ही खत्म हो जाएगी, लेकिन president may try to form another government with another majority, और यदि वो भी नहीं हो तो फिर लोकसभा को डिसॉल्व किया जाएगा। पार्लियामेंट डिसॉल्व नहीं होती, राज्यसभा कभी डिसॉल्व नहीं होती। इसलिए ये क्वेश्चन पता नहीं इनवैलिड जैसा लग रहा है मुझे, बिकॉज इसमें मल्टीपल सही है। वैसे ऑफिशियल आंसर जो है वो ये दिया होगा इन्होंने। The preamble of our constitution reads India is a democratic, sovereign, secular, socialist republic. याद कर लीजिए।
Who use first time the word cold war? तो ये मैंने यहाँ पे पूरा दे ही दिया है। ये एक मिलेनियर थे अमेरिका में, बर्नार्ड बारोक। इन्होंने अपना एक स्पीच दिया था मिस्टर बारोक ने, उसमें उन्होंने ये कहा था साउथ कैरोलिना में कोल्ड वॉर यूज किया था to describe relation between United States and Soviet Union जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद हुआ था। From the constitution of Ireland, ये तो कितनी बार मैं बता चुका हूं, आयरलैंड से हम लोगों ने directive principle of state policy लिया, अमेरिका से यूएस से हम लोगों ने फंडामेंटल राइट्स लिया, जुडिशियल रिव्यू लिया, ब्रिटेन से हम लोगों ने बहुत कुछ लिया है, cabinet system, collective responsibility and many, and Canada से हम लोगों ने स्ट्रॉन्ग सेंटर वाला फेडरलिज्म लिया है, ऑस्ट्रेलिया से हम लोगों ने प्रिविलेजेस जो पार्लियामेंट के मेंबर के हैं वो लिया है। In matters of ordinary legislation दोनों ही हाउस को बराबर पावर होंगे, चाहे स्टेट में हो चाहे सेंटर में हो। So both the houses have been given equal powers. Leviathan was written by, अब तो आप जोर से चिल्ला के कह सकते हैं कि लेवाइथियन हॉब्स ने लिखा है। Which theory of the state is expounded by in Shanti Parva? यहां पे आप कंफ्यूज कर सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि डिवाइन थ्योरी है, आप सोच सकते हैं सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है, लेकिन इस क्वेश्चन ने आसान बना दिया because both A and B, पता नहीं ए एंड बी कैसे यहाँ दिया है, शायद तो ये ए होगा ये बी होगा, तो बोथ वो दोनों ही का मिक्सचर था, उसमें डिवाइन थ्योरी भी है ओरिजिन ऑफ स्टेट की और थोड़ा सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी है, इसलिए ये दोनों ही सही है। What is the maximum period which should not intervene between two sessions of the state legislature? इसको हमेशा सिक्स की थ्योरी याद रखिए। कॉन्स्टिट्यूशन में हर चीज सिक्स वीक है या सिक्स मंथ है, आप याद रखिए। कोई भी वैलिडिटी, चाहे वो ऑर्डिनेंस की वैलिडिटी हो, कोई बिना, कोई भी मंत्री बिना मेंबर हाउस के रहे सिक्स मंथ, दो सेशन के बीच में सिक्स मंथ, तो six month six month is the philosophy या प्रिंसिपल, तो सिक्स मंथ है। A person can remain a minister without being a member of the either house of the parliament up to a maximum. जैसा मैंने बोला सिक्स सिक्स सिक्स, तो आप इसको जो है six month. India adopted Panchsheel. Panchsheel कब अडॉप्ट किया इंडिया ने? तो आपको ये बात में दो तीन चीजें पता होनी चाहिए। उस समय में चाइना के जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे झाओ एन लाई, वो इंडिया आए थे 1954 में, और उस समय में चाइना को केवल पांच साल हुए थे कम्युनिस्ट नेशन बने हुए, और इंडिया को भी जो है दस साल भी नहीं हुआ था आज़ाद हुए हुए। दोनों जो हैं एक दबे कुचले हुए एक कॉलोनियल एंड वर्ल्ड का टू सबसे पॉपुलस कंट्री, तो एकदम एक साथ मतलब दोनों मिलके आए और हिंदी चीनी भाई भाई का नारा लगा। और उस समय में लगता था कि चाइना से बड़ा हमारा दोस्त कोई नहीं है। तो उसी पीरियड में दोनों ने मिलकर के पंचशील five principle of international relation दोनों ने साइन किया था 1954 में।
ओके डियर स्टूडेंट, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और इस तरह से मुझसे आप सवाल पूछ सकते हैं किसी भी तरह के। मैं कोशिश करूंगा जवाब देने के। सवाल ऐसे पूछे जिसका एक आध लाइन में ऑब्जेक्टिव रिप्लाई दिया जा सके, कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन ना पूछें। और यदि आपने अभी तक CUET PG Guide नहीं डाउनलोड किया है या नहीं खरीदा है तो मैं आपको फिर से एक बार याद दिला रहा हूं कि one of the best resource जो हो सकती है CUET के लिए, exactly as per the syllabus of new syllabus of CUET, उसके अनुसार से बनाया गया है। बेस्ट क्वेश्चन का सैंपल क्वेश्चन का कलेक्शन है, इसको आप अमेजन पे यहाँ से कर सकते हैं डाउनलोड। इसकी लिंक जो है वो दी जाएगी डिस्क्रिप्शन में भी, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मेल भी कर सकते हैं। ओके, मिलेंगे बहुत जल्द पुडुचेरी के एक और क्वेश्चन को लेके। हो सकता है कि आज इवनिंग में हम लोग अर्बिट क्वेश्चन पे एक मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूं और फिर कल जो है हम लोग पुडुचेरी के एक और वीडियो को देखेंगे। So bye.